सो गाइस आपको पता होगा यूटूब चैनल अभी बहुत ज्यादा हैक हो रहा है यूटूब पर सर्च करते हैं कि माई यूटूब चैनल हैक तो आपको बहुत सारे ऐसे वीडियो मिल जाएंगे जिसमें बड़े बड़े यूटूबर्स तक का भी यूटूब चैनल हैक हो जाता है और वो सब भी जो हैक होता है वो छोटे छोटे गलतिगों के वज़े से होता है आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने गूगल अकाउंट को सिकुरेटरी से से शेफ कर सकते हैं हैकर से आप बचा सकते हैं कोई भी आपका गूगल अकाउंट कितना भी हैक करने का कोशिस करे लोग इन करने का कोशिज करें पर आपका Gmail अकाउंट वो लोग इन नहीं कर पाएगा वीडियो को देखते रहे हैं का बहुत important है क्योंकि होता क्या है कि छोटे छोटे चीज़ों को हम लोग ध्यान नहीं देते हैं मेरे काफी ऐसे भाई लोग है जो मेसेज करते हैं कि मेरा Google अकाउंट का पासवर्ट भूल गये हैं या मेरा Google अकाउंट को और लॉग इन कर रहा है या मेरा YouTube चैनल हैक हो गया हुआ है और जया मैं उनसे पोछता हूँ कि भाई तुमने ये चीज करके रखा था क्या तो भाई बोबो बोलते कि ये क्या होता है मुझे तो पता ही नहीं है मैंने तो ये कभी किया ही नहीं है तो ये जरूर कर ले जो मैं आपको बताने वाला हूँ सो वीडियो को देखते रहेगे चैनल पर नहा है तो सब्सक्राइब कर लिजिए वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है तो वीडियो को लाइक कर दिजिए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं गूगल जो है गूगल अकाउंट में बहुत सारे सेकुरेटरी के लिए चीज़े दिये हुए है जैसे कि 2HTF वेरिफिकेशन रिकबरी पासवर्ड रिकबरी इमेल अड्रेस यह सब तो रिकबरी पासवर्ड और रिकबरी इमेल अड्रेस तो बहुत लोग डालते हैं पर मोब कर गूगल अकाउंट जब भी कोई लॉगइन करना चाहिएगा तो आपका फोन में नोटिफिकेशन आएगा अगर आप चाहते हैं कि आपका गूगल अकाउंट आपका फोन छोड़कर लैपटॉप छोड़कर कॉम्प्यूटर छोड़कर कहीं और लोगिन कर रें और लोग करना चाहेगा तो जैसे ही वो log in करने के लिए email डालेगा मेरा password डालका login पर click करेगा तो मेरे पास एक notification आ जाएगा इसमें बोला जाएगा कि आपका जो email account है यह कहीं और login किया जा रहा है क्या भी आप इसे login करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं अगर हां कर दीजेगा तो वो log in कर सकता है अगर नहीं करते हैं तो log in नहीं कर सकता है यानि कि आपका email address आपका password अगर किसी को पता भी चल जाता है और आप 2H verification को on करके रखते हैं तो वो कभी भी log in नहीं कर पाएगा उसके साथ साथ अगर आपका mobile phone गुम हो जाता है तो आप पता कर सकते हैं कि आपका mobile phone गुम कैसे हुआ है last उसका जो log in है वो कहां पर हुआ है साथ में यह भी कि जब भी कोई third party कोई log in करके रखता है माली जी कि आपका कोई third party जो है कोई दूसरा जो है log in करके रखा हुआ है तो आप एक ही बार में अपने account से उसे log out करके उसे remove कर सकते हैं और यहां तक कि आगर आपका account कोई और log in करके रखा हुआ है और आपको सख है कि वो अभी तक log out नहीं किया है तो उसका phone को पूरा format भी कर सकते हैं आपके Gmail account से तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे 2HT verification को on करना है दोस्तो आपको Google में आ जाना है Google में आने के बाद आपको जो है आपका यहां पर logo दिखेगा उस पर click कर देना है manage your Google account पर आपको click कर देना है इसके जग़ा पर आपको my account भी दिखेगा तो उसके बाद दोस्तो यहां पर आपको security का एक option मिलेगा उस पर आप click कर देजिएगा जैसे ही इस पर click कीजिएगा तो Gmail account का जितने भी security होते हैं सारे यहां पर आ जाएंगे हमें क्या करना है कि हमें यहां पर two step verification को on करना है तो उसका option आपको यहां पर मिल जाएगा देख सकते हैं लिखावा है sign in into google और उसके नीचे भी लिखावा है password लिखावा है use your phone to sign in और two step verification जब भी कोई मेरा login करेगा तो पहले sign in के लिए पूछेगा notification आएगा और two step verification में बिना आपके इजाज़त का कोई भी login नहीं कर सकता है तो सबसे पहले इसका setup हम करेंगे क्लिक कर देंगे use your phone to sign in पर और उसके बाद यहां पर आपको देख सकते setup का एक option मिल जाता है और सब कुछ इसमें बताया गया है कि आपको कैसे यह काम करता है और मैं आपको बताऊंगा भी तो set it up पर क्लिक कर देना है जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो उसके बाद देख सकते हैं लिखा हुआ है कि मेरा जो phone है वो sommi का Redmi 5 Plus है जिसमें मेरा यह account जो है login है दूसरा phone में add करना चाहते है तो क्लिक करके add कर सकते हैं अगर कोई और phone है तो screen lock है यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद दोस्तों क्या करना है कि आपको next पर क्लिक कर देना है उसके बाद अपना email address डाल दिए और फिर next पर आप क्लिक कर दिजिए दोस्तों next पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके phone पर notification जाएगा कि पहले आपको confirm screen lock करना है ताकि यह verify कर ले screen lock जैसे कीजिएगा उसके पार yes और no पर क्लिक करना है yes पर जैसे क्लिक कीजिएगा बस यह automatic जो है आपका sign in हो जाएगा देख सकते हैं यह turn on भी हो गया it works turn it on अब क्या होगा कि जब भी आपका कोई Gmail login करेगा तो आपके पास notification जाएगा वहाँ से अगर आप no कर दिजिएगा तो वो login नहीं कर पाएगा और yes कर दिजिएगा तो login कर पाएगा तो इसका काम यहाँ पर दोस्तों हो गया complete अब यहाँ पर हम लोगों को करना है two step verification उसमें भी SI होता है कि आपको confirm screen log करने के लिए बोले का तब ही वो कर सकता है और बहुत step जो है इसमें और भी जो है सो add हो जाते हैं तो two step verification off है तो आपको दोस्तों इस पर click कर देना है इस पर जैसे ही click कीजिएगा तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप अपने account को protect कर सकते हैं इसमें आप पढ़ भी सकते हैं get started पर आपको click कर देना है उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप मतलगी जैसे जैसे आप login कीजिएगा तो क्या क्या आपको फायदे होंगे उसका तो okay पर आप click कर देजिए पर दोस्तों जैसे ही आप click कीजिएगा तो आपके सामने google accounts open होंगा ऐसा आएगा देख सकते हैं यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि बीना आपके इजाज़त का कोई भी नहीं ले सकता है और आपका जो phone है उस पर जाएगा notification जैसा कि मैंने आपको दिखाया था confirm screen lock वाल और वहां से अगर आप no कर देते हैं तो यह login नहीं होगा और वहां से अगर mobile से yes कर देते हैं तो यहाँ पर login हो जाएगा ऐसे में क्या होगा कि जब भी आपका कोई email login करना चाहेगा और आपके phone में notification आएगा तो आप समझ सकते हैं कि यह कोई जानबुच कर है करने के कोशि और मतलब कि confirm कर लिजिए और उसके बाद OTP से आपको verify करना होगा तो try it now पर click करके एक बार यहाँ पर confirm कर लिजिए कि आपका जो mobile phone है वो सही से work कर रहा है या नहीं कर रहा है तो आपके mobile phone भी फिर से जाएगा वैसा ही yes वाला notification तो आपको क्या करना है कि पहले confirm screen lock कर देना है उसके बाद आपके पूछा जाएगा yes और no तो आपको yes पर click कर देना है से Yes कीजिएगा तो आपके सामने यह option open हो जायगा जहाँ पर बोला जाएगा कि आपके mobile नंबर को verify कीजिए तो mobile नंबर डाल कर और आपको send पर click कर देना है जैसे sind पर click किजूएगा तो आपके उस मोबाइल नमबर पे OTP जाएगा वो OTP आपको यहाँ पर डालना होगा OTP डालने के बाद आप जैसे ही Next पर क्लिक कीजिएगा तो उसके IA का प्रोसेस आपको दिख जाएगा यहाँ पर कि आपको क्या करना है OTP डालने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि 2-step verification जो है वो complete समझे तो हो चुका है Turn on पर जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपका 2-step verification जो है यहाँ पर complete हो गया और इसमें अब कुछ भी नहीं करना है अगर आप extra mobile add करना चाहते हैं कोई और mobile तो उसको भी आप add कर सकते हैं 2-step verification यहाँ पर on लिख रहा जैसे कि आपने देख लिया कि 2-step verification को कैसे आप add कर सकते हैं वीडियो कैसा लागा comment करके जरूर बताइएगा वीडियो पर like target है 30 likes आप उसे complete कर दिजिए नेक्स वीडियो में मिलते हैं तब तक लिए ख्याल लिखिए अपना गुद बाइ टेक केर